हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरी चैनल में, जिसका नाम है SMART LEARNING STEPS और मैं हूँ आशा शर्मा। और देखिए, आज मैं फिर आपके लिए एक अच्छी सी स्टोरी लेकर आई हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इस स्टोरी का नाम है A Stich in Time. This is the story of the chapter 8, class fourth. ये class fourth S with Aster publication का chapter 8, A Stich in Time, conversation of the resource. So ये है इसका टाइटल, ठीक है। अब क्या है इस स्टोरी के अंदर, क्या यहाँ पे इन्होंने एलेबरेट किया है, थोड़ा सा मैं आपको डिफाइन करती हूँ। In India we have a strong tradition of the recycle, whether it is organic waste like food और the inorganic waste like cloth. कि हमारे इंडिया में बहुत पहले से ही मतलब हम रिसाइकिल करते आते हैं, जो कुछ चीज़ें जो ऑर्गेनिक होती हैं, इनऑर्गेनिक होती हैं, उन्हें हम यूज़ करते हैं। While their numbers have been reduced greatly, we still find kabadiwala who collect all the newspaper and recyclable household metal and the plastic waste, and street peddlers who take in the old clothes in return for the new steel utensils. आपने देखा होगा कि भाई आपने ये चीज़ सबने देखी होगी कि बहुत से न्यूज़पेपर जो रद्दी वाले होते हैं या कबाड़ी वाले होते हैं वो हमारे घर का कबाड़ा लेके जाते हैं, लेकिन उसका फिर रिसाइकिल होता है। कभी आपने सोचा है ये जैसे आप पुराने कपड़े या फिर अपने घर का प्लास्टिक या न्यूज़पेपर जो भी आप देते हो, वो जो कबाड़ी वाले होते हैं वो उसका क्या करते हैं, वो उसका रिसाइकिल करते हैं। किस तरह से रिसाइकिल करते हैं, कैसे, कब से ये प्रोसेस चल रहा है, क्या है, ये सब आप जब इस स्टोरी को पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि जो रिसाइकलिंग है और ये पहले टाइम से ही पॉपुलर है। तो चलिए अब हम इसकी मेन स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। Story is inspired by the Repair Cafe Bangalore that the conducts the free workshop where people from the different generations come together and keep alive the culture of the repairing things. ये स्टोरी इंस्पायर है बेंगलोर में एक कैफे होता है रिपेयर कैफे के नाम से, जहाँ पे एक ये फ्री वर्कशॉप है जिसमें दूर दूर से लोग आते हैं, एक साथ इकट्ठा होकर यहाँ पर काम करते हैं और जो रिपेयरिंग का, चीज़ों को रिपेयर करने का जो उनका अभी तक कल्चर है वो भी आज तक उसको वहाँ पे उन्होंने बनाए हुए हैं। एट द रिपेयर कैफे, इस रिपेयर कैफे में you will find tools and the materials to help you make any repairs you need. आप इस रिपेयर कैफे में हर टूल्स, हर मटेरियल्स चीज़ों को पा सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो जिन चीज़ों का यूज़ किया जाता है चीज़ों को रिपेयर करने के लिए।
Repair enthusiast and the professional like the cobbler, umbrella repairs, alternator, tailor and the watch repair work with the visitors at this workshop. ये जो रिपेयर्स होते हैं, रिपेयर करने वाले होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। एक होते हैं रिपेयर एंथुसियास्ट और एक होते हैं रिपेयर प्रोफेशनल। जब अपनी सिर्फ खुशी के लिए, अपने मजे के लिए या अपनी एंटरटेन के लिए किसी चीज़ को रिपेयर कर रहे हो तो उसे बोलते हैं रिपेयर एंथुसियास्ट। और अगर आप एक प्रोफेशनली किसी चीज़ को रिपेयर कर रहे हो, जैसे कॉबलर का काम क्या होता है, शूज़ को माइंड करना, अम्ब्रेला रिपेयर करने वाला अलग होता है, टेलर अलग होता है, वॉच रिपेयर करने वाला अलग होता है। तो ये सब एक पर्टिकुलर प्रोफेशनल रिपेयर होते हैं जो कि इस वर्कशॉप में आते हैं और विजिट करते हैं। After any natural calamity repair professional are in high demand. जब भी कोई भी नेचुरल आपदा, कैलामिटी मतलब होता है आपदा, जब भी कोई प्राकृतिक आपदा आती है तो जो ये प्रोफेशनल रिपेयर होते हैं तो इनकी डिमांड बहुत बढ़ जाती है। In less than three years, in less than three years, इन तीन साल में Repairs Cafe Bangalore has prevented over 2000 kg of item from going to the waste heap. इन तीन सालों में जो रिपेयर कैफे है बेंगलुरु में, इन्होंने 2000 किलो तक की जो वेस्ट चीज़ें थी उनको उन्होंने क्या कर दिया, रिपेयर किया। Repair cafe around the world jointly save three lakhs object from the waste mountain in the 2007। और इन्होंने इतने टाइम में तीन लाख से भी ज़्यादा चीज़ों को इन्होंने रिपेयर किया। अगर वो ऐसा नहीं करते तो क्या हो जाता, इन सब चीज़ों से 2007 में एक बहुत बड़ा वेस्ट माउंटेन, बेकार की चीज़ों का पहाड़ बन जाता। तो ये था थोड़ा सा ऐसी इंट्रोडक्शन। अब आती है इसकी मेन स्टोरी शुरू होती है। बहुत ही अच्छी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। I know very well आप सबको भी बहुत अच्छी लगेगी। देखिए यहाँ पे आप पिक्चर देख रहे हैं, एक बच्चा है, उसने अपना हाथ ऊपर किया है और शॉक्ड हो रहा है। और क्या शॉक कर रहा है, भाई देखो यहाँ पे लिखा हुआ है इसलिए मुझे बोलना पड़ रहा है। ओ नो will Shyam, Shyam चिल्लाते हुए बोलते हैं अरे नहीं, the seams of his favourite shirt have come apart. उसकी फेवरेट शर्ट की जो सिलाई है वो निकल गई है। I can't wear this shirt any more. था था यहाँ था था एक तमिल वर्ड होता है जो दादाजी के लिए यूज किया जाता है। तो श्याम चिल्लाते हुए अपने दादाजी को आवाज लगा के बोलता है दादाजी दादाजी देखो मेरी फेवरेट शर्ट फट गई है और मैं इस शर्ट को नहीं पहन सकता। Of course you can silly, बिल्कुल पागल पागल बच्चे, तुम पहन सकते हो। His grandfather says, उसके जो ग्रैंडफादर होते हैं बोलते हैं, वी कैन रिपेयर इट, हम इसे रिपेयर कर सकते हैं। उसके दादाजी बोलते हैं तुम बिल्कुल पहन सकते हो, अगर हम इसे रिपेयर करेंगे तो तुम इसे पहन सकते हो। Thatha takes a needle and spool of the blue thread. फिर थाता क्या करते हैं, एक निडल लेकर आते हैं, सुई लेकर आते हैं और एक धागा लेकर आते हैं ब्लू ब्लू कलर का। He shows Shyam how to stitch the seams together, और वो श्याम को सिखाते हैं कि कैसे जो सिलाई होती है उसको एक साथ एक सीक्वेंस में सिला जाता है। Shyam's friend Shresha has come home. Shyam की फ्रेंड है श्रेषा, वो घर आ जाती है। Let's go cycling she says, और वो आके श्याम से बोलती है श्याम चलो हम अब साइकिल करने चलते हैं। अब सेकंड पिक्चर देखो, यहाँ पे आप दिख रही है पिक्चर, उसके थाता बल उसके दादाजी हैं जो उसकी शर्ट को ठीक कर रहे हैं। In a minute says Shyam, Shyam बोलते हैं एक मिनट रुको, let me iron my shirt first. उसके दादाजी ने अब उसकी शर्ट को सिल दिया है, शर्ट ठीक हो गई है, तो वो श्रेषा से बोलता है श्याम कि प्लीज एक मिनट रुको, पहले मैं अपनी शर्ट को प्रेस कर लूँ। He switch on the iron box, वो प्रेस को गर्म करता है और स्विच ऑन करता है। But the light does not glow, लेकिन जो प्रेस की लाइट होती है वो नहीं जलती। And the iron remains cold, और जो प्रेस होती है वो कैसी दिखती है, ठंडी दिख ठंडी रहती है। ओह I just wear the crumpled shirt, अरे अब मुझे मतलब ये सुकड़ी हुई और बिना प्रेस की शर्ट पहननी पड़ेगी। ग्रम्पल श्याम, चिल्लाते हुए श्याम बोलता है। I was at the repair mela last week says Shresha. फिर श्रेषा बोलती है कि मैं पिछले हफ्ते एक रिपेयर मेला में गई थी। George uncle who teaches chemistry in my brother college was repairing an iron box. और मैंने उस मेले में जॉर्ज अंकल को देखा था जो मेरे भाई के कॉलेज में केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, वो उस मेले में एक आयरन बॉक्स को रिपेयर कर रहे थे, मतलब ठीक कर रहे थे। I watched what he was doing very closely, और मैंने उनको बहुत ध्यान से देखा था कि वो कैसे उसे ठीक कर रहे हैं। Let's try to set it right, चलो ठीक है अब हम भी ऐसे ही करते हैं। Do you have a screwdriver, क्या तुम्हारे पास स्क्रू ड्राइवर है? स्क्रू ड्राइवर होता है जिसे बोलते हैं ना पेचकस, जिसे हम यूज करते हैं, सेम वही। Shyam hunts in the cupboard and gets a screwdriver. अब श्याम क्या करता है, कबर्ड में स्क्रू ड्राइवर को ढूंढना शुरू करता है और उसे स्क्रू ड्राइवर क्या होता है, मिल जाता है। Shresha unscrew the back on the iron, और श्रेषा जो होती है वो आयरन की जो बैक साइड की प्लेट होती है उसको खोलना शुरू करती है। सी दिस वायर, ये वायर देखो। When you switch on the power, जब तुम पावर स्विच ऑन करते हो, electric current passes through it, तो जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो यहाँ से पास होता है। And heats up the iron plate, और उसके बाद ये आयरन की प्लेट को गर्म करता है। This process is called conduction says Shresha. Shresha बोलती है कि इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कंडक्शन बोलते हैं।
तो यहाँ पे देखो भाई, ये थोड़ी ये वायर, औजार, प्लग, ये सब दिखा रखा है, थोड़ा पिक्चराइजेशन करके। And this small thing is the thermostat, और ये जो छोटी सी चीज है इसको थर्मोस्टेट कहते हैं। It make sure that the iron doesn't get too hot. और ये क्या काम करती है? इसका काम ये होता है कि ये प्रेस को ज्यादा गर्म होने नहीं देती। If the heat goes away up it just cut off the power. और अगर प्रेस ज्यादा गर्म हो जाती है तो ये क्या करती है? पावर कट कर देती है। The red light goes out, और जो रेड लाइट होती है वो बंद हो जाती है। आप सबने देखा होगा कि भाई आपके घर में प्रेस है, जैसे आप प्रेस का स्विच ऑन करते हो तो एक रेड लाइट स्टार्ट हो जाती है, जल जाती है ना। और जब प्रेस गर्म हो जाती है बहुत ज़्यादा तो वो लाइट क्या होती है? बंद हो जाती है। जिससे क्या होता है कि उसका जो टेम्परेचर होता है वो नॉर्मल होता है, नॉर्मल करने के लिए। When the iron cools down, और जब प्रेस ठंडी होती है, the current flow again and the light comes on. तो जब प्रेस ठंडी हो जाती है तो फिर से करंट पास होने लगता है और जो लाइट होती है वो जल जाती है। Other heating device must work the same way, right? Like geyser, kettles, oven. तो बाकी जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं जैसे गीजर, केटल, ओवन होते हैं, क्या ये भी सारे ऐसे ही काम करते हैं जैसे प्रेस काम करती है? But Shresha is not listening, she is peering into the iron. ये क्वेश्चन पूछता है कौन? श्याम पूछता है। मतलब शॉक हो गए कि मतलब बाकी और जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं वो भी ऐसे करते हैं कि जब गर्म हो जाएँगे तो लाइट बंद हो जाएगी और फिर जब ठंडे हो जाएँगे तो फिर से लाइट जलेगी। लेकिन जो श्रेषा होती है वो श्याम की बात नहीं सुन रही होती है, उसका सारा ध्यान होता है प्रेस में कि प्रेस को कैसे रिपेयर करना है और कैसे उसकी प्रॉब्लम को फाइंड करना है। What's wrong? Ask Shyam. Shyam पूछते हैं, क्या हुआ है इसमें? I don't think I can't repair it. फिर श्रेषा बोलती है मुझे नहीं लगता मैं इसे ठीक कर सकती हूँ। Oh no, Appa and Amma will scold us when they see what we have done the iron box. अब बेचारा श्याम परेशान है, देखो पिक्चर में ना अपने मुँह में उंगलियाँ दे रखी हैं, परेशान है, और शेष अभी थोड़ा कंफ्यूज है, पूरी प्रेस को खोल के रख दिया है, तहस नहस करके रख दिया है। तो अब जब शेषा को समझ में नहीं आ रहा है, उसने प्रेस तो खोल दी, अब उसे प्रॉब्लम नहीं पता चल रही है, तो वो बोलती है मुझे नहीं लग रहा कि मैं इसे ठीक कर पाऊँगी। तो बेचारा श्याम बहुत परेशान है, बोलते हैं अरे नहीं ऐसा मत बोलो, अम्मा और अप्पा जब देखेंगे कि हमने इस प्रेस के साथ ये करा है तो वो हमें बहुत डांटेंगे। We will take it to the repair mela, they will help us. हम ऐसा करते हैं कि हम इस प्रेस को रिपेयर मेला ले जाते हैं, वो हमारी मदद करेंगे। Before Shyam parents can ask them about the iron box, box, इससे पहले कि श्याम के पेरेंट्स श्याम से उस प्रेस के बारे में पूछें, Shresha and he take it and sneak out of the cycle to the repair mela. Shresha और श्याम क्या करते हैं, उस प्रेस को ले जाते हैं अपने साथ, कहाँ पे? रिपेयर मेला में। देखिए ये दिख रहा है बहुत बड़ा रिपेयर मेला है, कोई स्टिच कर रहा है, कोई अम्ब्रेला रिपेयर कर रहा है, कुछ ना कुछ आपको करते दिख रहे हैं ना। तो that is the repair mela in Bangalore, जो स्टोरी में भी डिफाइन किया गया है।
Aunty, can you help us repair this iron box? Shresha ask Anupama aunty. अब जो रिपेयर मेला पहुंचते ही श्रेषा एक वहां पे अनुपमा आंटी होती है, उनसे बोलती है, आंटी क्या आप हमारी मदद कर सकते हो इस प्रेस को रिपेयर करने में? What's wrong with it? इसे क्या हुआ है, क्या दिक्कत है इसमें? It won't switch on, says Shresha. Shresha बोलती है कि ये गर्म नहीं हो रही है, स्विच ऑन नहीं हो रहा है। Anupama aunty take out a little box with wires and knobs. Anupama aunty एक छोटा सा डब्बा लेकर आती हैं जिसमें वायर्स और नॉब्स होती हैं, चेक करने के लिए कि एग्जैक्टली इसमें प्रॉब्लम क्या हुई है। She is the Anupama aunty. ये पिक्चर है, आप देख सकते हैं, इनके एक हाथ में प्रेस भी है। This is a multimeter, she says. तो वो बोलती हैं कि ये एक मल्टीमीटर है। It checks if all the parts of the iron are allowing electric current to flow. और ये क्या काम करता है, ये ये चेक करता है कि आयरन के सारे पार्ट्स, मतलब इलेक्ट्रिक करंट उसमें फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। मतलब ये जो मल्टीमीटर है इससे ये पता चलता है कि कौन सा पार्ट काम कर रहा है और कौन सा काम नहीं कर रहा है। Let's start with the plug. चलो सबसे पहले हम प्लग स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद she test all the other parts until she reach a small wire. फिर वो टेस्ट करती हैं उस प्रेस के सारे पार्ट्स को, तब तक जब तक कि वो उस छोटे से तार के पास नहीं पहुंच जाती। See this wire next to the plug. देखो इस प्लग के पास ये जो दूसरा तार है, इट्स ब्रोकन, ये टूट चुका है। Even though it's doesn't look damage, माना कि ये दिखने में ऐसा नहीं लग रहा है कि ये डैमेज हो चुका है, ये खराब हो चुका है। There is your problem, और यही तुम्हारी प्रॉब्लम है। मतलब एक छोटा सा जो वायर है इस आयरन बॉक्स का, ये टूट गया है, जिस वजह से प्रेस गर्म नहीं हो रही है। She cuts out the old wire and plug and the fix a new wire and plug to the iron box. फिर वो क्या करती हैं, तो उस खराब प्लग को और वायर को काट देती हैं और उसकी जगह एक न्यू वायर और प्लग को फिक्स कर देती हैं। Let's test it. चलो ठीक है, अब इसे टेस्ट करके देखते हैं। She switch it on and the light glows. तो फिर क्या करती है, वो सबसे पहले स्विच ऑन करती है और उसमें लाइट जल जाती है। After helping out at the mela and observing repair for a while, they decide to head home. वहां पे और मतलब हाल वहां पे मेले में और लोगों की हेल्प करके और देख के कि कैसे रिपेयर किया जाता है चीजों को, उसके बाद फिर श्याम और श्रेषा डिसाइड करते हैं कि चलो अब घर वापस चलते हैं। देखो यहाँ पे लोगों की हेल्प भी कर रहे हैं, श्याम भी कर रहा है और श्रेषा भी कर रही है, और फिर उसके बाद वो अपने घर के लिए निकल जाते हैं। No, the rear tyre has a puncture. अरे नहीं, टायर पंचर हो गया है। Let's take it to the Manikanda Anna. चलो इसे मणिगंदा अन्ना भाई के पास लेकर जाते हैं। तमिल में भाई को अन्ना बोलते हैं। शेष शेषा, शेषा बोलती है puncture no problem says Manikanda Anna.
अब मणिकंदन पंचर देके बोलते हैं, पंचर हुआ है, कोई बात नहीं, कोई परेशानी नहीं है। Who has a small cycle repair shop in the neighbourhood. Anna की पड़ोस में ही उनकी एक छोटी सी दुकान होती है साइकिल रिपेयर की। He has been invited to the repair mela, और उन्हें इनवाइटेड भी किया गया था कहाँ पे, रिपेयर मेला में। He turns the cycle upside down. सबसे पहले वो क्या करते हैं, साइकिल को उल्टा पुल्टा लिटा देते हैं, मतलब नीचे डाउन लिटा देते हैं, गिरा देते हैं। He takes a pair of the tyre levers and pries and the pries the tyre away from the metal rim. सबसे पहले वो टायर को नीचे, साइकिल को नीचे गिरा देते हैं, फिर उसके अंदर वो जो उसका रिम होता है, स्टील रिम होता है, उसमें से वो टायर को निकालते हैं। Soon the inner tube is out, और उसके बाद क्या होता है, जल्दी ही जो अंदर की ट्यूब होती है वो बाहर निकल जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अन्ना है, उनके हाथ में ट्यूब है। Can you see a hole anywhere, Anna ask the children. Anna बच्चों से पूछते हैं, क्या तुम दोनों को इस ट्यूब में कहीं भी छेद दिख रहा है? दे कांट, बट उन्हें नहीं दिख रहा था। Then how do you tell where is the puncture, he ask. फिर अन्ना बोलते हैं कि फिर तुम कैसे कह सकते हो कि इसमें पंचर हुआ है? The children look at him cluelessly. अब जो बच्चे थे, मतलब बिना उनके पास कोई क्लू नहीं था, सिर्फ वो अन्ना को और उनके हाथ में जो ट्यूब थी उसको देख रहे थे। He immerses the tube part by part in a tub half filled with water. Immerses का मीन्स होता है डिप करना। अब अन्ना क्या करते हैं, उनके पास एक टब होता है, उसमें वो टब आधा पानी से भरा होता है। अब उस टब में, पानी वाले टब में अन्ना उस ट्यूब को थोड़ा थोड़े पार्ट को उसको डिप करके देखते हैं, ये चेक करने के लिए कि एग्जैक्टली पंचर कहाँ पे है। At the one point they see small bubbles rising. फिर जब धीरे धीरे करके वो टायर के पोर्शन को डिप करते हैं पानी में, तो एक जगह आके जब एक पोर्शन वो टायर का डिप करते हैं तो वहां पे छोटे छोटे से बबल्स उठने लगते हैं। See that's the where the hole is, देखो देखो पंचर यहाँ हुआ है। फिर उन्हें दिख जाता है कि एग्जैक्टली पंचर ट्यूब में किस जगह है। He cuts a small piece of rubber from an old tube. फिर वो क्या करते हैं कि एक पुरानी जो ट्यूब पड़ी होती है उसमें से एक छोटा सा पीस, अ, कट करते हैं। After rubbing the surface of the tube around the hole with sand paper, और फिर वो एक सैंड पेपर से जहां पे उन्हें उस पीस को, अ, पेस्ट करना है उसे रफ करते हैं। He applies a rubber adhesive to the tube and the piece of rubber, और फिर उसके बाद उस जहां पे उन्हें उसे पेस्ट करना है उस पीस को, कट पीस को उस पर ग्लू लगाते हैं और दोनों उस टुकड़े पे और जहाँ पे उसको पेस्ट करना है उस जगह पे, दोनों जगह पे वो ग्लू लगाते हैं और उसको क्या करते हैं, come seal this he says. और फिर वो किसको बुलाते हैं, श्याम को बुलाते हैं। श्याम से बोलते हैं श्याम यहाँ पर आओ और तुम इसे पेस्ट करो। Shyam puts the piece of the rubber on the hole and press it down. तो श्याम क्या करता है, उस रबर का जो पीस होता है उसको पकड़ता है और उसे प्रेस कर देता है, कहाँ पर, जहाँ पे पंचर होता है। If not of the professional who fix cycle, umbrellas, footwears and the other things, अगर प्रोफेशनल नहीं होते जो साइकिल ठीक, साइकिल या अम्ब्रेला ठीक करने वाले, फुटवेयर ठीक करने वाले या और चीज ठीक करने वाले, अगर प्रोफेशनल रिपेयर्स नहीं होते, we would have mountain of the waste all over, says Shyam. तो श्याम बोलता है कि अगर हमारे इंडिया में रिपेयर करने वाले नहीं होते तो एक बहुत बड़ा कबाड़ का पहाड़ बन जाता। The tyre is fix, tyre भी फिक्स हो गया है। The iron is fixed, press भी ठीक हो गई है। And Shresha and Shyam ride back home. और श्रेषा और श्याम क्या होता है, वापस अपने घर के लिए निकल जाते हैं। It is a day well spend, और ये इन्होंने बहुत ही अच्छा दिन स्पेंड किया। तो यही होती है यहाँ पे स्टोरी खत्म। इस स्टोरी को यहाँ पे Himadri Das and the Veena Prasad ने इसे लिखा है, बट इसको इलस्ट्रेट किया है अंकिता किनी ने। सो ये थी इसकी स्टोरी। आई होप आप सबको अच्छी लगी होगी। थोड़ी कार्टूनिस्टिक है, थोड़ी पिक्चराइजेशन बहुत अच्छी है इसके अंदर, लेकिन स्टोरी बहुत अच्छी है। एंड सीरियसली ये फैक्ट है, अगर हम चीज़ों को रिसाइकल नहीं करेंगे तो हम धीरे-धीरे वो चीज़ें इकट्ठी होती जाएँगी और एक दिन उनका सच में कबाड़ बन जाएगा। तो we should thank you to all the professional repairs who repair our lot of things. This is very interesting and the amazing story, and I hope you all would like this story too as like me. And, uh, in the last, thank you so much for watching this complete video and have a good day to all of you.